अच्छा सबसे पहला हमने देखा था कि हम एक पेज कोई भी फकर लेते हैं उसमें हम प्रेक्टस कर लेते हैं कॉंटेक्ट अस था ब्लोग पेज शाइद एमटी था तो उसको हम देख लेंगे था एंपी एम स्टार तो यह फिलाल एमटी एक पेज आ रहे हैं अच्छा हमने आज करना यह है कि रेक्ट के अंदर जो तो हम इसके नीचे एक बटन लगा जेते हैं तो हम इसके नीचे एक बटन लगा जेते हैं में भी उसको बोल देते हैं इस टी एमल का सिंपर बटन का लगा जेते हैं और इसको हम बोल देते हैं सम्मीट तो हमें यह इस तरह से जाना वो सम्मीट नदर आ रहा है इसके बीचे में भी हम जो है वो इसका स्टाइल प्रवाइड करके बैगरांड तलर जो है वो थोड़ा सा सट कर सकते हैं यह कुछ इस तरह से बटन जो है ना हमारे पास पॉप अब शोर है बटन शोर है लेकिन इसके उपर क्लिक करने से कुछ भी नहीं आए तो हमें यह इंड़स्टेंड करना है जो हमें इवन्ट देते हैं बहुत सारे ऐसे इवन्ट हैं जो यूजर एक्टिविटीज करते हैं इवन्ट हमें इस्टेमल के थू मिलते हैं उन इवन्ट को हम कैसे कैप्चर कर सकते हैं यह हम स्टडी करना है तेखो एज विए जो इवन्ट लगए है वो तो हम ऐसे ही लगाएंगी जैसे बटन के उपर हम ओन क्लिक लगा सकते हैं ओन लेकिन इस्टेमल में सी छोटा होता ह यहां पर ना ऐसे हमको event लगाते थे फिर आगे हम function का नाम देते थे ऐसे करते थे लेकिन react में c बड़ा आएगा camel case में और यहां पर जो function का नाम देना है इसमें भी थोड़ी strategy change है तो उसको हम अभी के लिए खतम कर देते हैं तो on click अगर button के उपर हमने on click लगाना है तो on का c बड़ा लगाएं के on click का आएगा equal to आगे हम function बनाएंगे function देंगे इसको अच्छा पहले भी हम function का नाम दे रहे थे अब भी हम function का नाम देंगे पहले हम देते हैं string के format में लेकिन अब हम देंगे जावस की format में लाइक हमें जावस की लिखनी है तो हम क्या लिख देंगे के दर curly braces अच्छा हम function बनाने के लिए अब हमारे पस दो रस्ते हैं एक हम function बनाएं component के अंदर और और वो function फिर component का हिस्सा होगा और एक हम function के बाहरे भी बना सकते हैं function component के अंदर बनाना है function का क्या मतलब है return से उपर और component बनने से नीचे तो component हमारा यहां से शुरू हो रह बनाएंगे यहां में function बनाएंगे अच्छा वो function function कीवर्ड से भी बना सकता है लेकिन हम normally confusion से देखो न हम अगर यहां में function कीवर्ड से बनाते हैं own click और इस तरह से लगाते हैं button click door हम वो function नीचे पास कर देंगे अब यह भी function है उसके अंदर एक फिर function है तो फिर हमें confusion यहां चेंज के लिए बनाया है या कोई on blur के लिए बनाया है जैसे कि mouse उपर जाता है mouse over के लिए बनाया है ऐसे जो event है उनके लिए वो function बनाया है या कि वो component का function है तो इस confusion से बचने के लिए react का standard यह कहता है हम component के अंदर जितने function बनाएंगे न वो arrow function नीच डिजाइन करें तो हम इसको बनाएंगे constant function का ना और equal to और उसके आगे arrow का sign इस तरह बनता है ना arrow function हमने arrow function बनाया और उसको एक variable के अंदर assign कर दिया अब इससे पता लगेगा कि यह react का component है जिस function के keyword से जो बनाया है अब इसके अंदर जितने भी function बनाएंगे वो मेशा हम arrow function ही बनाएंगे अक्सर आपको नजर भी आएगी यह चीज लाइक हमारा standard यह रहता है जो हम react की component बनाते है एक file में वो function हम function keyword से बनाते है उसके लावा जितने भी हम function बनाएंगे जो उस component का part है उन सब को हम मेशा किस तरह बनाएंगे arrow function से बनाएंगे तो हमने यह arrow function के निहार से इसको बना लिए अच्छा अब simply normally हम जब लिखते थे ही HTML में on click एक तो c छोटा होता था और उसके साथ handle click के साथ हम लगाते थे इस तरह से bracket का नाम इस तरह से define करते थे ना यानि function का नाम और साथ में brackets का नाम इस तरह से हम इसको design करते थे अच्छा react के अंदर हमने एक तो यह string को खतम करके यहां पर क्या एक तो c बड़ा किया है on click का दूसरा यह string खतम करके उनकी जगा क्या कर दिये arrow कर दिये अच्छा एक और चीज़ आएगी कि जब हम arrow करेंगे तो हम function को ना call नहीं करेंगे यह calling वाला stylus को खतम कर देंगे सिर्फ function का नाम लिखेंगे इसके पीछे एक science है कैसे अगर हम function का नाम लिखते हैं तो अजियूम करो line number five चलेगी फिर six चलेगी फिर eight चलेगी जैसे eight चलेगी तो यहां पे curly braces में उसको पता लगेगा जावस की लिखी हुई है जब वो उसके अंदर आएगा तो वो क्या करेगा इस function को call कर देगा हलांके अभी click भी नहीं हुआ और फिर भी वो call हो जाएगा हमने इसको call कब गराना है जब click को तो इसलिए react कहता है कि अगर आपने automatically call नहीं कराना है जब click को भी call कराना है तो आपने यह bracket नहीं लगाना है इसके आगा अब यह function कौन call करेगा react खुद से call करेगा जब हम उस पे click करेंगे तो हमने दो तीन changes किये html में on click छोटा होता है हमने on का c बड़ा रखा react में पिर हम html में function का नाम और उसके साथ उसको call कर देते हैं react में एक तो वो string वाला format खतम करके हमने curly braces लगाई जवाज कि और दूसरा हमने function का नाम लिखा लेकिन उसके साथ brackets नहीं लगाई क्यों क्योंकि curly braces का मतलब जवाज की पोता है और अगर उसके अंदर हम bracket लगाएंग तो टेक्निकली हमारे पास ये जो है वो ये चलना चाहिए ना on click हमने इस पर click कर दिया और जैसे click होगा हमने उसके ये वाला function जो है वो call कर दिया अच्छा console लगाया होगा हम alert लगा देते हैं button click अच्छा भी आपने question किया कि ये function हमने define कर दिया लेकिन इसको कुछ parameter पास नहीं किया अब जब parameter पास करना है तो definitely फिर क्या करना पड़ेगा brackets लगानी पड़ेगी फिर इसमें जैसे 10 20 कुछ भी parameter पास कर सकते हैं लेकिन अब अगर इसको argument पास करेंगे ऐसे तो फिर ये क्या होगा फिर आटो call हो जाएका फिर तो ऐसे कर नहीं सकते इस चीज़ का solution ये क्या provide करता है कि अगर आपके function ने कोई parameter या argument रेसेट करने हैं उस case के अंदर भी आप on click के आगे पहले arrow बनाओगे एक और अब देखो ये arrow का मतलब किया है हमने function बना दिया लेकिन उस function को call अब उसके return में हमने क्या किया है एक और function call कर दिया है अब जब react हो मतलब जब javas की इसके अंदर आएगी वो पड़ेगी वो कहेगा ये एक arrow function है लेकिन arrow function को call तो नहीं किया तो automatically वो उसको call भी नहीं करेगा वो जब इस पर click होगा तो फिर वो इसको call करेगा इस arrow function को जैसे ही arrow function call होगा उसके आगे हमने क्या call कर दिया अपना function argument with argument अब ये दो argument आजाएंगे इसमें जैसे किदर करने की दुरूरत नहीं है जैसे एदर हम कुछ return भी करते हैं तो on click को हमने क्या देना है कुछ भी नहीं है return की दुरूरत नहीं है सिर्फ हमने argument पास करने के लिए arrow function define कर दिया अब ये a b मुझे बिल लेगा वो simply a b हम यहाँ पे console में call कर सकते हैं तो यहाँ भी हमने call किया इसको और 10 आ रहा है alert में sorry alert में एक ही आती है न multiple parameter नहीं होते हम console में किरा लेते हैं और inspect कर लेते हैं तो क्या समझ में आया react में हमें अगर कोई function की calling करनी है कोई on click के उपर function call करना है तो एक तो हम उसको बनाएंगे react का अंदर यह जो function है ना यह इस function का child है ऐसे ही है न तो technically यह जो handle click है वो component block का क्या है चाइल्ड है यह इसका function है अगर हम इसको यहाँ से बाहिन निकाल देंगे ना फिर यह जो function है यह component block का part नहीं है यह global function है अगर हमने किसी function को component का part बनाना है फिर उसको अंदर define करना है return से उपर और जहां पर component शुरू हो रहा है उससे नीचे और मेशा arrow function बनाना है arrow function मैंने बताया क्यों बनाना है क्योंकि otherwise confusion होगी कि अगर सारे function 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 keyword से बनाएंगे function तो वो फिर बहुत ज़ इसमें से actual function है कौन से है जो component है तो इससे हमें अगर हमने 10 function भी बना ली है इस तरह के तो हमें clarity होगी कि एक ही function keyword से बन रहा है वो component है बाकि सारे उसके functions है हाँ यहाँ पर हम arrow खतम करते है इन चौर्ट यह चलना था on click के उबर लेकिन देखो यह जो HTML है यह JavaScript के अंदर लिखी हुई है अब JavaScript के अंदर हमें पता code कैसे चलता है top to bottom जैसे ही हम run करेंगे program ने top to bottom चलना है तो चब लाइन नपर 9 चलेगी न वो समझेगा कि अब यह on click है अब यह on click image है HTML का लेकिन हमें पता कि HTML में जब भी JavaScript की लगानी होती है तो हम क्या लगाते है curly braces तो curly braces का क्या मतलब होता है कि जावस की पाएगी इसके अंदर अब उसने का कि on click तो चलो ठीक HTML है जब click होगा तो तब यह चल जाएगा जावस की को पता है इसका लेकिन जैसी वो curly braces देखेगा उसको यह भी पता है कि अब इसके अंदर क्या आनी है जावस की पानी है तो वो अपना काम उसमें करेगा न चलाएगा जो भी चलानी है अब जैसी देखेगा जावस की पाई है वो देखेगा function call हुआ है वो फोरा function call कर देगा इसलिए हमने उसको समझाने के लिए अब अगर हम यह ना लगाएं फिर क्या होगा फिर उसको पता लगेगा कि function है नाम लेकिन उसकी कोई bracket नहीं लगाई तो मैंने इसको call नहीं करना अब वो automatically कौन call करेगा react जब on click होगा अगर हमने bracket लगाने हैं फिर वो कैते हैं कि आपने क्या करना साथ में यह एरो function साथ में बनाना हैं वो क्यों क्योंकि एरो function बन गया ऐरो function जब हम बनाते हैं एट उसको call करने क लिए हमें इसका कोई variable बनाना पड़ते हैं सब्सक्राइब तो अगर यह क्लिक नहीं को कौन कर कुछ भी नहीं होगा बस वो इनर फंक्शन कंपोनेंट चलियागा अवर राइड कर देगा ना उस फंक्शन को वह निचे वाला जो है वो चला देगा उसको आल सेट के ओन क्लिक पे हमें फंक्शन को कैसे कॉल किया समझागी है अच्छा अब हमने इसको थोड़ा सा और इसके अंदर चीज़ें एड करनी है और भी जो इसके अब आलमोस सारे ऐसी चलेंगे जैसे ओन बला रहा है या ओन माउस ओब रहा है कोई भी आपने इवन्ट चल आने है तो आपने उस पे सिंपली क्या कर देना है जैसे इसमें से कुछ भी आपने चलाना है यह कितने इवन्ट है ओन बलार ओन चेंज ओन क्लिक कपल आफ इवन्ट है जो भी आपने इस पे चलाना है ड्रैग के हैं एमटी एरर है ओन माउस आउट ओन माउस आवर ओन माउ एक आपने arrow function बनाना है handle mouse आपर उस arrow function के अंदर आपने जैसे log लगा दिया mouse entered सभी है और जैसे ही यहाँ पे आपने simplest function का नाम पास कर देना है अगर आपने इसका function का parameter पास करने है तो फिर यहाँ पे हम पहले arrow बनाएंगे फिर उस function को call कर सकते हैं डिरेक्टली call करेंगे तो फिर वो mouse हीट होने से पहले call हो जाएगा तो उससे बचने के लिए भी हम arrow function में आगे वो syntax में जाएगे अच्छा आप माउस अवाट लगा दिया जैसे इस इस पे देखो माउस करना हूं है वो call हो रहा है माउस इंटर हो रहा है तो जैसे हो माउस इंटर हो रहा है तो वो क्या हो जाते है call हो जाते है इसी रहा माउस एंटर है माउस लीव है माउस मूव है कोई भी event आप चलाना है बहुत सारे event है जो भी आप चलाना चाहते हो आप लगा सकते हो इसमें on board, on animation end, on animation start, before input, on blur, on can play, कुछ event जो हैं, वो input पर चलते हैं, कुछ tracks पर चल जाते हैं, तो आप लोग अपने साफ से इनवे से देख सकते हैं, on copy, अगर user copy करता है, on cut, on double click, एक तो single click होता है, on double click, अगर user उस पर, दो दफा कलिक करता है, अगर ये event फायर करना है, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, यहां आगे return से उपर है, constant, handle double click, और arrow function बना आगे, एक event पर एक फंक्शन चल सकता है, हाँ दो चलाने हैं, तो फिर आप क्या करें, यहां भी arrow function बनाया है, करली प्रेसिस लगा लें, और उसके अंदर भी एक से जएधा function कॉल हो सकते हैं, फिर वो multi line हो जाएगा न, code, तो पहला function कॉल हो गया, साथ ही यहां पर, दूसरा हो गया, यह वाला syntax फॉलो हो सकता है, या ऐसे, नार्मली ऐसे भी हम कर सकते हैं, तैदर तैन हम ऐसे करें, अब on handle click तो पता चली रहे, तो इसके start में पहली line पे आप दूसरा function कॉल कर दो, जैसे click को पहला on handle click वाला काल होगा, उसी की पहली line पे दूसरा function कॉल हो जाएगा, तो technically फिर दो function कॉल हो गए न, वो तो आगे हो ही रहा था न, लेकिन फिर वो parameter नहीं पास कर सकते, अगि अगर आप arrow function ना बनाए, handle click तो चलेगा, लेकिन फिर आप ये argument पास, फिर आप वो ऐसे करना पड़ेगा, तो आपने parameter लगा दिया, यह तो किया ही हो है न, हमने यहां पे argument parameter लिए हमें यहां पे, तो यही तो आपको मैं बार बार बता रहा हूं, यह नहीं चलेगा न, क्यों नहीं चलेगा, क्योंकि जैसे line number 18 चलेगी, handle click चलेगा, तो वो फोरण इसको चला देगा, wait नहीं करेगा, event fire होने का, देखो न, syntax गोर करो, curly braces का क्या मतलब है, javascript, handle click और bracket 1020, जब हम call, ऐसे हम किसी function को call करें, तो क्या होता है, अगर हम इसको यहाँ पर return से उपर लगाएं, तो इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, यह handle click और अग्जिक्यूट हो जाएगा, अब इसी को अगर मैं, HTML में curly braces में लगा दूँ, तो यह क्या होगा, फोरन एक्जिक्यूट हो जाएगा, इसको फोरन एक्जिक्यूट से बचाना है, तो उसके दो तरीके हैं, या तो हम क्या करें, या तो हम इदर अगर argument पास करने हैं, तो arrow function लगाएं, अगर argument पास नहीं करने हैं, तो फिर arrow function आना लाजमी है, अगर वो नहीं लगाओगे, तो function आटोमेटिकली चल जाएगा, समझ रहे हैं, जैसे अगर हम यह इदर लगा देते हैं, 1020, अब यह देखो, मैंने इसको call किया, यह हुदी चल गया, मैंने इसको call नहीं, बटन को click किया है, मैंने, लेकिन वो क्या होगा, वो खुदी चल गया, यह execute हो गया है, अब अगर मैं इसको call करूँगा, तो वो execute ही नहीं हो रहा है, तो यह तो फिर object बन जाएगा ना, यह वाली, उससे भी कुछ फरग नहीं पड़ेगा, वो तो expression होती है, वो रहन उसको चला देगा, तो expression ही बन रही है ना, जैसे हमने 10 20 प्लास 20 प्लास ऐसे करना होते है, 10 प्लास 20 प्लास 30, तो हम इसके गेड़ यह लगाते हैं, तो इससे कुछ फरग एफेक्ट आएगा, कुछ भी नहीं, वो 30 करतेगा उसको, इसके अंदर भी function लिखेंगे, उसने तो call हो जाना है, यह तो expression की bracket होती है ना, अगर आपने simply ल इससा पहले चलाना है, कुछ बास में चलाना फिर यूज होती है, तो अगर वैसे ही आप 10 प्लास 20 है, multiple है ही नहीं तो वो बास इसका कोई असर नहीं है, यह तो जाहिला है सर इसका, main important जो बास समझने वाली है ना, वो यह है कि हम अगर जैसे, मैंने किया लेकिन क्लिक नहीं किया लेकिन वो call हो रहा है बार बार, अब इससे बचने के लिए क्या करना पड़ेगा, arrow function में आना पड़ेगा, फिर वो call नहीं होगा, arrow, अब यह arrow call नहीं हो रहा है, बटन पर क्लिक करेंगे तो होगा, अब इस पर मैंने double click किया तो वो double click हो रहा है, तो जितने भी event है उनका एक ही syntax है, event का नाम, equal to का sign, और फिर function का, अब बटन पर मैंने on click लगाया है, single वाला, अगर double click हो आप कुछ और लखाना चाहिए, on double click का event fire हो जाए, जैसे मैं इस पर जा रहा हूँ तो mouse over वाला चल रहा है, mouse enter वाला, जैसे submit करता हूँ single click, जैसे double click करूँगा तो double click हो जाएगा, क्योंकि मैंने alert लगाया हो तो वा double click मुझे करने नहीं दे रहा, वा time consume कर जाता है, double click का गए, बटन क्लिक दो दफाँ होगा, क्योंकि मैंने दो दफाँ क्लिक किया, और साथ में double click भी fire हो जाए, जितने भी event है, जो भी event हमें call करने, उसका syntax same है, event का नाम equal to का sign, करली ब्रेसित, जावस की भी लिखनी है, उसमें अगर तो argument पास करना है, तो भी arrow function से start करके पीर argument लिखना है, अगर तो नहीं करना, तो फिर सिरफ function का नाम लिखना है, साथ में bracket नहीं लगाने, फिर वो जब event fire होगा, वो खुद ही call कर देगा reject उसको, ये बस standard है, इसको मैं follow करना है, अब एक input है हमारे पास, let's close, input का tag हम लगा जाते हैं, h1 के नीचे, इस पे हम एक event लगाएंगे अब, input self closing tab होता ना, अच्छा, अब इस पे लगाएंगे placeholder, enter your name, type, x, और, on change, जैसे value change हो, तो event कोई fire हो, ठीक है, अच्छा, इसका मैं event बना ले तो, अब कैसे बनाएंगे, return जी उपर constant, event का नाम on change है, handler, और, यहाँ पे arrow function आ जाएगा, और उसके अंदर, on change handler मैंने, वो लगा दिया, simply, अगर तो मैंने, param pass करना है, तो फिर arrow, अगर नहीं करना है तो, simply function का नाम, on change के आगे मैंने function का नाम लिख दिया, अब मैं जैसे refresh करता हूं, इसमें कुछ करता हूं, देखो, on change हो रहा है, जितनी दफ़ा change करना हूं, वो उतनी दफ़ा, call हो रहा है, अच्छा, अब हमने देखने हैं कि, यार, इसमें जो value है न, on change की, वो हमें receive करना है, on change event, एक automatically, प्रॉप, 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 अगर मैं इसको console लगाता हूं, ABC, तो आप देखिएगा, कि जैसे मैं change करूँगा, तो कितनी चीज़ें आती हैं, ये पूरा इसके अंदर, एक लंबी जेसन आ रही है, उसें बहुत सारी चीज़ें, target के अंदर, जो मैंने value लिखी है, ये वो भी आ रही है, तो अगर हम नवीद लिखें, तो यहां पिए अगर देखें, end पे, हमें value नवीद कहां मिल रही है, ABC के अंदर, target, target के अंदर, value, तो अगर मुझे value प्रिंट करानी है, तो मैं क्या लिखूँँगा फिर, ABC. target. value, तो मुझे वो जो यूजर चेंज कर रहा है, वो value मिल जाएगे, n लिखा, v, लिखा, d, लिखा, हर चेंज होने पे चल रहा है न, उतनी चीदें मिल जाएगे, अच्छा, ये नार्मन हम इसको ABC नहीं बोलते हैं, इसको हम e बोलते हैं, e mean event, event.target.value, अब ये एक चीज़ इंट्रेस्टिंग है, आपने देखा होगे, on change किया कि हमने इसको कोई argument पास नहीं किया, तो इसका मतलब है कि इसको argument कौन पास कर रहा है, react पास कर रहा है, जैसे change होता है, वो उसका argument भी उसको पास कर, अगर आप चाहते हो, मैंने attentionally पास करना है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ arrow बना लो, और इसको argument पास करना है, अब वो argument E है, अब यह E मिले का कहां से, यह arrow function को कोई देगा, on change, तो हमने arrow function को भी E पास कर दिया, उसको भी E पास कर दिया, उसको यहाँ पे E मिल गया, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है, वो by default भी E उसको पास कर रहा है, हमने देखे आगे कर रहा है, हर event देता है, जो भी अगर वो event parameter पास करता है, तो फिर देगा न, अगर वो करते ही नहीं है, तो फिर क्यों देगा है, यह interesting question है, जैसे जैसे हम पढ़ेंगे, वैसे वैसे आपको बता लग जाएंगा, अच्छा हमने, समझागी न आपको, कि event कैसे receive करने है, HTML से, दो तीन चीज़े हैं, एक हमें function बनाना है, return से पहले, और वो error function बनाना है, फिर हमने इसको call करने के दो तरीके देखें, अगर argument बास करना है, तो error function के साथ, otherwise simple function के साथ, तो आपका जो भी event handling है, वो complete हो जाएगी, अब ये event का नाम आप कुछ भी हो सकता है, जैसे on change है, on click है, on double click है, on mouse enter है, on mouse leave, on mouse open, on drag, कुछ भी event आप उसके ओपर fire है, कर सकते हो, on basis of your need के, आपकी need किस तरह हैंगी, all set, on change की समझागी, कि आपको कैसे on change करना है, और ये function भी कैसे बनाने हैं, और इस तरह कि हम multiple functions जो हैंगी बना सकते हैं, अब यूजर में जो text enter किया है, इसको हम simple वाला उसमें ले जाते हैं, तागे complexity ना हो, और इसको हम pass नहीं करते हैंगी, जैसे मैंने लिखना शुरू किया यहांपे, वो R है, अब ये वाला name में UI में प्रिंट कराना चाहता हूँ, यह जो मैं input से ले रहा हूँ, इसको जैसे अब याद करें, हम ले सकते थे, इनको get element by ID से, dot value लेते थे, फिर inner HTML के set करते थे, अब यहां पर यह live बड़ी असान है, एरेक्ट की दुनिया है, यह आप real time update कर सकते हैं, अपने element को, DOM को, जिसमें वो virtual DOM बनता है, real time updates आती हैं, वो भी हम figure out करेंगे, वो कैसे आती है, अच्छा, अब हम, हमारे पास यहां पर यह चीज़ें चल रही हैं, ऐसे ही हैंना, on mouse, हम क्या करते हैं, कि, यहां पर एक variable बना लेते हैं, top पे, उसका नाम रख लेते हैं, let से बना लेते हैं, और उसको बोल देते हैं, name, colon में भी, अली बोल देते हैं उसको, ठीक है, starting में, मैं क्या करता हूँ, यहां पर, UI के अंदर, input से नीचे, यहां पर, एक ओर, h1 tag लगा लेते हैं, और बोल लेते हैं, user entered, name is, कैसे variable ब्रिंट करते हैं, कर्ली ब्रिंट हो रहा है, variable का नाम, variable का नाम क्या रखा था, name को हम न, user name कर देते हैं, sometime वो confused हो जाता है, तो हमने user name, यहां पर प्रिंट कर आते हैं, तो default में क्या आ जाएगा, अली क्यों आएगा, already signed value, तो मैं इसको देखा, तो यहां पर अली आ रहा है, अगर हम इसको खत्म करते हैंगे तो, वो ने कुछ भी नहीं आएगा, अच्छा यह आ रहा है, अब इस variable को हम change कर सकते हैं यह नहीं, कर सकते हैं, कैसे कर, मैं चारा हूँ कि जो value मुझे, यहां own change में मिल रही है, इसमें मिल रही है ना, तो इसको मैंने अगर variable के गेंश सेट करना तो, मैं कैसे करूँ, इ.rv. तब यूजर नेम के अंदर क्या सेव हो जाएगा, जो भी यूजर बार बार एंटर करना तो, बार बार variable क्या होगा, चेंज होगा, अब अगर हमने देखना है, यह वाकिय हो रहा है या नहीं, इस variable को हमने बनाया है, यह variable इस component log का हिस्सा है या नहीं, हिस्सा है क्यों, इसके अंदर बनाया है हमने इसको, अब इसको मैं किसी भी line में return से पहले लगा सकता हूँ मा, console देखने के लिए, तो मैं क्या लिखूँगा, console.log, user name, और वो मेरे पास console में आ जाएगा, ऐसी है, अच्छा, अब पहली तफ़ा अगर मैंने देखा है, यहां console में तो मुझे क्या आएगा नदर, हली आएगा, नहीं, जब वो तो enter करेंगे, तो फिर आएगा ना, हमने तो enter किये ही नहीं, अभी कुछ, यह वाला event तो fire ही नहीं हुआ अभी, यह fire नहीं हुआ, अभी यह फाइर नहीं हुआ है, अली है, तो वो बस print हो रहा है, अभी तो हमने कुछ को change ही नहीं किया, अभी तो event तो तब call होगा ना, जैसे हम कुछ change करना शुरू करेंगे, अच्छा, अब हम change करना शुरू करते हैं, हम लिखते हैं, अन, फिर लिखते हैं, वी, फिर लिखते हैं नवी, यह सारा हमने किया, लेकिन कुछ console हमें print हुआ, नहीं, अच्छा, नहीं हुआ print, तो हम क्या करते हैं, इसी console को, ओन चेंज header, जहां हमने value change कर दी हैं ना, in, on change, handler, वहां भी लगा देते हैं, और यह वारा username में in, component, ऐसे ही हैं ना, अब हमने इसको refresh करते हैं, username in component क्या आ रहा है, अली आ रहा है, क्या हो, username in on change handle क्या आ रहा है, नवीद आ रहा है, लेकिन, जो हमारा ये वाला console है, ये वाला, ये नहीं चल रहा है, और अगर ये नहीं चल रहा है, तो उससे क्या हो है, अगर आपने देखा हो कि, अभी variable में क्या value पढ़िए, नवीद पढ़िए, लेकिन यहां पर क्या आ रही है, हलांकि ये value, value variable में इस वक्त था, नहीं है, लेकिन इस तील ये, आ रही है, क्या scene बन रहा है, क्या लगा है, तेके ये तो value इसमें आ गए user name में, set होगी change होई ना, जब variable की value change होगी, ये अली से नवीद, तो इसको यहां पर change करनी चाहिए ना, वेरियब, लेकिन वो नहीं कर रहा है, अच्छा, अच्छा, ये आ रहा है, देखो, वेरियबल change हो रहा है, इसमें कोई दोर आई नहीं है, क्यों, क्योंकि हमने उसी function के नीचे वेरियबल को console कराया, उसमें changed value आ रही है, लेकिन वो change value UI पे नजर नहीं आ रही है, अच्छा, अब ऐसा क्यों है, इसके पीछे react की एक science है, जिसको वो, जिसको हम भोते हैं, react is very, उसकी popularity की reason यह थी, इसमें performance बहुत अच्छी थी, और performance की reason क्या थी, कि इसमें चीज़ें जो हैं वो fastly चलती हैं, रेंडर होती हैं, वो कैसे चलती हैं, ये variable के change होने पे UI चेंज नहीं करता, तेको variable change हो रहा है, लेकिन variable के change होने पे आप देख रहे हैं, ये return दोबारा नहीं चला रहा है, और जब ये return दोबारा नहीं चला रहा है, तो दोबारा code चल नहीं रहा है, और जब code दोबारा नहीं चल रहा है, तो इसका मतलब है UI पे दोबारा चीज़े render नहीं हो रहा है, तो ये क्या होगा जब एक दफ़ा component चलता है, component के life cycle में ये एक दफ़ा चीज रेंडर हो जाती है जो चीज पहली दफ़ा रेंडर हो गी ना निशली उसको change नहीं हम कर सकते हैं वो रेंडर हो गी है UI के ओपर अच्छा लेकिन बहुत सारे cases में हमें ऐसा नहीं चाहिए होता जैसे अभी हमारे पास problem है वो problem यह हम चाहते हैं कि user जो भी नाम इदर लिखे वो नाम इदर आना चाहिए तो इसका मतलब है कि हम जो return के नीचे HTML है उसको बार बार render करना चाहते हैं नहीं समझे नार्मली react का component life में एक दफा रेंडर होता है जब वो निचली चलता है अब उसके बाद हम जितने मर्जी event काल करते रहें function काल करते रहें variable change करते रहें वो render दबारा नहीं होता वो कब render होका जब हम refresh करेंगे जब हम refresh करेंगे तो value लिक्क्यूई वैसे ही कतम हो जाएकि तो कुछ भी इसर नहीं आएगा अब इस चीज का इस problem का हमें क्या निकालना है fix निकालना है अच्छा इस problem का fix क्या होगा इस problem का fix यह है कि जो यह return है ना यह return इसको हम बार बार चलाएं अच्छा उसका एक नुक्सान होगा क्या हमारी application slow हो जाएगी परफार्मस देखाना एक चीज बार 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 चलाएं यह एक h1 बना हुआ है यह h1 जब दबारा दबारा print होगा दबारा दबारा screen पर लगेगा तो परफार्मस क्या होगी slow होगी लेकिन एक फाइदा भी होगा इसको दबारा चलने से क्या फाइदा होगा कि यह h1 दबारा चलेगा और इसको नया updated variable की value भी मिल जाए अच्छा इसका मतलब by default तो react render नहीं करेगा बार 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 चेंज करने पर लेकिन उसने हमें एक ऐसा mechanism दिया है अगर हम उस mechanism को use करते हैं तो हम react के component को बार बार render कर सकते हैं कितनी दफ़ा करना है यह हमारे control में और कब करना है यह भी हमारे control में तो वो कहते हैं कि आप अपनी मर्जी से मैं आपको control देता हूं कि जिस component को आप जितनी दफ़ा चाहे रिरेंडर करना है कर सकते हैं अब हम बहुत जएदा दफ़ा उसको render नहीं करते ताकि उसकी performance लोग और इतनी दफ़ा भी काम नहीं करते कि हमें change नजर ना आए हम कुई middle का कोई तरीका निकालेंगे कि जिस तरह से कब उसको render करना है अच्छा एक चीज मज़ेगी है अगर इस component में एक element change हो रहा है ना सिरफ वो उसी को render करेगा एसे नहीं है कि वो पूरे return को दबारा से render कर देगा इसी को वर्चॉल डॉम बोल रहा था तो वो comparison करेगा देखेगा क्या element चोई change हो रहा है उस element की base के उपर वो फिर re-rendering जो है वो पर करेगा अच्छा अब यह re-rendering फिर होगा कैसे उसके लिए react ने एक निया mechanism mechanism introduce किया है उसको कहते है हुक्स क्या बोलते हैं हुक्स हुक के अंदर एक ऐसी हुक है हुक मतलब होता है ना कि किसी चीज को हुक करना मतलब उसको attentionally change करना उसने एक ऐसी हुक हमें introduce करवाई है जिसकी मदल से हम एक ऐसा variable मना सकते हैं एक ऐसा powerful variable जब भी उस variable को हम change करेंगे तो react का return भी चलेगा यानि कि react का component re-rendering होगा देखो नार्मा यह हमने बनाया है जावा स्कीब वाला variable सादा variable इस variable की base पे react का component दबारा नहीं चलता है अब जो हम variable बनाने जा रहे हैं उसके बनाने का तरीका मुक्तलिफ है वो variable बनाएंगे तो हम react जब हम variable बनाएंगे react के साथ तो variable को पता है यह variable मैंने बनाया अब जब change आएगा ना उस particular variable के अंदर तो react जो है वो variable की value भी change करेगा और साथ में re-rendering भी करेगा अच्छा उस mechanism को उस variable को बनाने का syntax क्या है हम react में से import करते हैं use state की hook use state की hook क्या करते हैं import करते हैं हम कहते हैं जैसे user name बनाना है तो हम बोलते हैं जैसे हम इसको बोल देते हैं maybe हमने इसको क्या किया हमने variable constant से हम variable बना सकते हैं ना constant बनाया हमने square बनाते हैं वो syntax यूज किया पहले parameter में हमने variable का नाम रखा तो क्या नाम रखा हमने state name और दूसरे में function का नाम यानि कि normally हम इस variable को update करते हैं तो हम कैसे करते हैं जो हम अपना बनाते हैं user name equal to new value दे देते हैं लेकिन ये जो हम variable बना रहे हैं ना state के साथ यानि के react की hook के साथ इसको हम ऐसे update नहीं कर सकते के state name equal to new value उसको असर नहीं करेगा इसको update करने के लिए वो दूसरे parameter में हमें क्या देता है एक function देता है उसके अंदर हम value बना चेंज कर सकते हैं तो constant दो square bracket पहले parameter में variable का नाम दूसरे parameter में एक function का नाम जो उस variable की value को क्या करेगा change करेगा और फिर equal to का sign use state एक function है यह कहां से हमने import किया है react में से उसके parameter में हमने value दे थी default जो भी value देनी थी और वो क्या default variable है value है अली अच्छा अब हमने इस variable की value को change करना है तो हम change कहां पे कर रहे थे on change handler में यहीं में value change कर रहे हैं तो हम यहां में value change करेंगे और कहेंगे हम अब state name की value सीधा तो change नहीं कर सकते उसको करने के लिए क्या use करना पड़ेगा function set name और उसको हम क्या value दे देंगे e.target.value अच्छा अब हम यहां पे जहां पे प्रिंट कर रहे थे user name in component सही है वहीं पे हम क्या कर लेंगे उसका दूसरे का component भी call कर सकते हैं हम ही मैंने call नहीं किया यानि कि हमने variable का set name वाला function set किया है लेकिन यह variable इस्तमाल नहीं किया कहीं रही ना इस्तमाल किया no use आ रहा है declare but never read अच्छा अब अगर आप देखे ना वह variable बनाने से क्या फरक आ रहा है देखो यहां पर क्या variable आ रही है अब मैं यहां में लिखता हूं नवीद अब जैसे मैंने लिखे नवीद तो क्या होगा के अब बार बार component चल रहा है बार बार new value आ रही है अब हमने user name के साथ हम print करा लेते हैं जो हमारा था सेटर सोरी स्टेड नेम हम इसको print कराते हैं यह आ रहा है value इदर नदर आपको अब अगर हम इस value को यहां पर भी print करा दें स्टेड नेम वाले variable को कहां पर user name वाले variable की जगां पर अब आप देखेंगे यहां पर run time पर क्या हो रहा है value change हो रही है यह ऐसा क्यूं हुआ उसकी reason यह है कि हमारा जो component था वो बार बार चला तो technically अगर हमें react के अंदर कोई ऐसा variable बनाना है कि जिसके change होने पर हम चाते हैं कि component भी दबारा render हो और UI effect change नदर आए तो हम कौन सा variable बनाएंगे through use state variable react की मतल से variable बनाएंगे यह एक variable की तरह ही है बस उसको change करने के लिए हम function इस्तेमाल करते हैं और उसकी variable रीड करने के लिए वो variable की तरह ही रीड होता है लेकिन यह एक ऐसा powerful variable है जिसमें दो feature है एक तो यह variable value contain करता है और दूसरा इसके change होने पर यह rendering भी करता है अब इसका बस फरक है कि यह use state के अंदर हमने यहां पर क्या पास कर दिये जिस तरह हम initial value पास करते थे वो initial value use state के parameter में जाती है यह क्या करता है यह variable बनाता है जिसना हमने state name का बनाया यह हम इसको user name कर लेते हैं यह user name के नाम से variable बनाएगा और उसमें value क्या रख देगा अली रख देगा नर्मली हम अगर खुद variable बनाते तो हम ऐसे बनाते ऐसे ही है ना बस उसका syntax जो है वो थोड़ा सा बदला है तो उसको हमने इस तरह से करमट कर दिया अब बस name change करने के लिए हमने उसका function का नाम बता दिया यह function use करके हम इसकी value को change करेंगे तो हमने वो on change handler में यह function use किया उसकी value को change किया तो अब इसके अंदर value खुद ही change होई जा रही है जैसे जैसे user change कर रहा है value और वो ही variable हमने यहां पे print भी कर दिया हाँ अगर वो ऐसे declare करना है कोई जैसे हम पहले array बनाते थे हम कैसे बनाते थे let array name और फिर equal to उसकर ऐसे करते थे अब अगर हमने यह array बनानी है state के साथ तो हम बोलेंगे custom उसका हम नाम में भी रख देंगे array set array function का नाम और जिससे वो array set होगी और use state में initial values आ जाएंगे दिखर ना यह function है तो initial value अब हमने जो भी हम equal to के बाद value देते थे थे ना वो value हमने use state के parameter में पास कर देनी है बस आगे string दे रहे थे अब हमने यहां पे क्या देदी array देदी ऐसे हमने कोई object बनाना है तो वो कैसे बनाएंगे constant जैसे इंटीजर बनाने तो ऐसे बना देंगे ट्वंटी यूजर एज में चला जाएगा अगर हमने object बनाने तो भी constant maybe student set student equal to use state और उसमें क्या आ जाएगी object आ जाएगा और उसमें key pair value आ जाएगी जैसे name, email और वबा की चीज़ेंगे अब यह नया object set करना है तो यह वला key function use करेंगे अगर इसको use करना है तो जो नाम रखे है student वो use करेंगे like is ruining कि हम इसमें जो भी type इस्तमाल करना चाहिए हम कर सकते हैं अगर हमने एक students करना है अब एक से जैदा हो गए है तो अब यहां पर यह क्या हो जाएगी like जिस तरह का भी हम variable बना सकते हैं न सेम इस तरह बना सकते हैं उसकी जो भी default value आपने देनी है वो use state के parameter में दे देंगे और इदर जो है वो हम square bracket लगा के पहला variable का नाम है और दूसरा उस variable को change करने वाला function है बस इसका मतलब है जब भी component के अंदर हमने ऐसा data store करना है कि जिसके change होने पर हमने ली rendering भी करनी है तो हम सादा variable नहीं बनाएंगे variable state के साथ बनाएंगे बस यह फरक है बाकी same prop concept था कि हमें अगर data एक component से दूसर component को बेजने है state concept है अगर एक component अपना data retain रखने देखो ना variable बनाने पढ़ सकते हैं जिसमें data रखना होता है जैसे form से data ले लिया उसको save करना है अब वो data भी हम किसमें रखेंगे state में रखेंगे यह साधा variable बनागे रख सकते हैं लेकिन जैदा prefer है state ताकि वो change होती रहे और हमारे पास updated value यू यू आई में भी नजर आती रहे और स्टेट एंड हुक सेम ही चीज है कोई फ़रक नहीं है like state यह यू स्टेट है यह हुक है ना यू स्टेट को रेक्ट के जबान में हुक बोलती है एक हुक है ना मतलब बहुत सारी हुक से है उसमें से हम एक हुक पढ़ रहे हैं हाँ वो क्यों नहीं हो रही थी देखो वो सिरफ on click होने पे यह function तो चल रहा है लेकिन यह on change होने पे यह function तो चल रहा था लेकिन वो return component को दबारा नहीं चला रहा ना re-render नहीं कर रहा return से उपर भी नहीं चलेगा ना उसका तो मतलब यह है कि उसने यहां से लेके render का मतलब है कि उसने यहां से लेके दबारा rendering करनी है सारी पिर ही return चलेगा ना दबारा पूरे का पूरा component को दबारा चलाएगा पूरा component re-render होता है वो तो return के अंदर से HTML को manage करता है ना लेकिन उससे उपर की चीज़ें तो render करेगा तो चलेंगी वो like मैंने यहां पे लगाया होगा है let number equal to 2 multiply by 2 अब यह जब तक यह चलेगा नहीं तो 2 multiply by 2 4 कैसे होगा वो re-render करेगा तो होगा ना समझे रहे हो तो इसका मतलब है return से उपर उसने हर चीज़ को दबारा चलाना है ताकि latest javas की execute हो सके updated value नीचे जहां जहां update आई है वो change होती है नहीं वो तो रही है जैसे जैसे हम change कर रहे हैं और change होता जाता है ना उसकी value वो सिरफ उतना ही होगा जैसे अब हमारी app में तो कितने component है लेकिन वो अगर use state से render हो भी रही है चीज़ तो वो सिरफ एक ही component रेंडर हो रहा है जो चल रहा है अगर ज्यादा use state रहा है अगर ज्यादा use state रहा है एक रहा है एक रहा है पुरे dom को रेंडर हो रहा है वो पुरे dom को नहीं करा रही है उस particular component के dom को रहा है जो change आया उसको अगर हमारी ऐसी एप है जैसे हम रूट पे आ जाते हैं अब इसमें हमने बहुत सारे component लगाय हुए है अब यहां पे कोई state चेंज हो रही है जो यह अगर यह चेंज आया तो यह component है इसके अंदर चेंज आया तो पस इतना हिसा ही रेंडर होगा और उसमें सिर्फ भी वो जो change आया है और इसी तरह अगर में टाइम में यह चीज को चेंज हो रही है तो वो भी हो रही होगी नहीं ना अब बात नहीं समझ रहे है अगर इस इस particular component में जितने भी हमने state लगाई है कोई भी state चलेगी तो यह सारा component ही दवारा चलेगी समझागी है आपको तो इसमें हमने जो भी logic चलाई है वो तो बार बार रेंडर होंगी लेकिन अगर यह एक page के अंदर 10 component है और यह ए एक component है तो बस इतना हिस्सा फेक्ट हो रहा है बाकी चीज़ें वहीं static की handle है लेकिन अगर main time पे आप दो चीज़ों को change कर रहे है लाइक अगर component A भी change हो रहा है और component D भी change हो रहा है तो फिर दो at the same time render हो रहे है लेकिन normally user किसी एक जगा में activity कर रहा हो और जहाँ activity कर रहा है वही हिस्सा चेंज होगा तो अगर हमारे पास यहां पे end पे एक input थी यहां पे कोई input आये जिसमें email लिख नहीं है तो अगर फूटर के component में लिखी हुई है तो वह सिर्फ फूटर ही component render हो और नार्मली तो हम जैसे button वगेरा को या input का एक separate छोटा component बनाते है अब input अगर छ इंपूट को चेंज करने हैं तो इंपूट ही रेंडर हो रही है तो हमने तो इसे तो हमने ब्लॉग को भी तो किसी जगां पे इंपूर्ट करके call किया है तो इसके उपर अब एप component भी है उसके उपर अब ब्लॉग component भी है तो वह नहीं चलेंगे दोबारा यही तो ब्लॉग की चेंज हो रही है वह एप को दोबारा रेंडर करेंगे तो वह तो पूरी अप्लिकेशन ही रिफ्रेश हो गए इसी ही वज़ा से तो हम रेटी इस्तमाल कर रहे हैं कि यह सिरफ वही component रेंडर करेगा जो देखो न अब यह component भी ultimate कहां पे जाके चल रहा है ब्लॉ की चेंज हो रही है वो एप को दोबारा रेंडर नहीं करेंगे हाँ अलबता अगर एप की स्टेट चेंज हो रही है तो वो अपने चाल्ड सब को रेंडर करेंगे यानि पेरेंट में अगर कोई आप स्टेट चेंज कर रहे हो तो उसके चाल्ड री रेंडर होंगे लेकिन चैंज हो रहा है तो parent render नहीं होगा यानि nesting में जाएगा नीचे उसके भी हमारे पास controls है इवन तो अगर हम चाहते हैं कि parent यानि app render हो दबारा चले use status में लगाएं और हम चाहते हैं कि blog दबारा नहीं तो हम blog को ये बात बता सकते हैं कि even तो आपका parent render रहा है तुमने render नह होना है यह भी हम बता सकते हैं लेकिन अभी के लिए अब लगाओ के तो parent अगर चाइल्ड चेंज हो रहा है तो पेरेंट पर एफेक्ट नहीं आएगा लेकिन अगर पेरेंट चेंज हो रहा है तो चाहिड पर एफेक्ट आएगा चाहिड रिण अडरोगा तो हमकब तो app.js में हम नहीं लगा रहे हैं इसलिए हम तो जाकि specific जगह पे लगाएंगे न जहां जरूरत है चेंज करने की इसलिए हम जएदा component बना रहे हैं तो हम उस component में जाके लगाएंगे जहां हमें जरूरत है परफॉर्मस नहीं अफेक्ट करता है लेकिन अगर जैसे आप कहरें जैसे हम app.js में सारी स्टेटें लगा दें तो फिर पूरी अप्लिकेशन स्लो करतेगा न क्यूंकि सारे पेजी भी रेंडर हो रहे हैं हर चीज रेंडर हो रही है तो वह अप्लिकेश सारी वैल्यू पूट करने के बाद सम्मिट पेख करेंगे तो फिर वैलिडेशन होगा तो फिर, ओन चेंज कोई यह बहु जादा प्रफार्मर्स ट्यक्टिक चीज नहीं है यह इजी है इसको हम ओनचेंज से ही अंडल करते हैं कर सकते हैं लेकिन अभी के लिए हम कस्टम ली इसको मैनिज करना सीख रहें कि ओन्चेंज कैसे काम कर रहा है अब हम एक फार्म बना लेते हैं और मल्टिपल अगर हमें लगानी है तो हम अंडिस्टैंड कर लेते हैं कैसे लगेंगी जैसे एक इंपुट लगाई थी हमने यूजर नेम की इंटर्यूर नेम एक एमेल की लगा लेते हैं दो इनफ हैं अभी के लिए ओन्चेंज टेक्स की जगाँ एमेल कर देते हैं और यूजर नेम यूजर नेम की जगाँ एमेल आ जाएगा और यहां पे यह सारे स्टेट हमें नहीं चाहिए वो मैंने हमने वैसे ही लगाए थे वो चाहिए वो हमें रख लिए और एक और अब स्टेट बनानी पड़े की किसकी डिफॉर्ट में मुझे कोई एमेल नहीं रखनी है तो मैं इसको सिंपली डिफॉर्ट एम्टी स्ट्रिंग शोड़ देता हूँ अब डेफिनेटली इसका फंक्शन भी मुझे क्या करना पड़ेगा फिर सेप्रेट करना पड़ेगा ना अओंच हैंड्लर एमेल और उसके अंदर एमेल का जो भी चैंज आ रहा है उसको हमने आउण चैंज हैंडलर में डाल दिये हैं और यहां पर हम इमेल की जगहां पर क्या लगा देंगे और यूजर नेम के साथ हम इमेल लगा देते हैं उसको प्रिंट कर लेते हैं अब अगर हमने ओन बटन क्लिक सम्मिट का तो बनाए ही हुआ है ऐसी है तो इससे हम यह चीज़ खतम कर देते हैं और सिंपल इसको कॉल करते हैं बगार पेरामिटर के अच्छा इस पे जब क्लिक होना तो मैं चाहता हूँ कि जो भी यूजर ने इमेल और नेम सेट किया है वो एक अबजेक्ट बन जाए तो कैसे होगा लेट यूजर इकवर टू नेम के अंदर नेम और यूजर नेम और इमेल के अंदर ये क्या चीज मैंने यूज की है यूज टेट के जो वैरियेवल्स है वो यूज की है ये एक अबजेक्ट बन जाएगा ना इदर उस अबजेक्ट को मैं क्या कर रहा हूँ सिर्फ सिंपली कंसोल कर आ रहा हूँ उससे क्या होगा मुझे आइडिया हो जाएगा कि यूजर ने क्या एंटर ये इमेल एंटर की है और ये नेम एंटर की है और जैसे ही मैं submit पे click करूँगा user का object बन जाएगा name में name आजाएगा email में email आजाएगा अगर हमारे पास दो variable हों उसका हम ये object बनाना हो तो हम बना सकते हैं कैसे बनाते हैं let object का नाम equal to उसकी keys name और email और आगे उसकी values मैंने hard coded नहीं रखी मैंने variable प्रिंट करा लिए और variable काँ बन रहे हैं use state से और on change के ओपर हम उनको change कर रहे हैं तो उसकी value change होती जा रही है और जब submit पे click होता है तो उसमें लेकिन अगर intentionally कुछ भी value नहीं है और मैं submit करता हूँ तो फिर क्या होगा email में empty आएगा क्योंकि user ने अभी कुछ email एंटर नहीं की तो अब हम इसकी करेंगे validations अब अगर user अगर कोई भी चीज empty है न तो ये object बनने से पहले आपने उसको alert show करना है कि ये empty नहीं हो सकती तो हम कैसे करेंगे इसको डाल देता हूँ नेम अपना इधर और फिर करता हूँ तो वह के का interview और email तो जैसे ही मैंने email डाल दी required भी कर सकते हैं लेकिन हम custom javas के भी लगाना चाहते हैं इसलिए अच्छा वो इससे मैंने validation लगा ली if लगा के अब अगर इसके साथ न हम को UI में भी effect दिखाना चाहते हैं red green करना चाहते हैं उसको तो वो हम कैसे कर सकते हैं conditional rendering करने पड़े हैं कैसे अगर उसकी value नहीं है तो हम कहेंगे के यह empty नहीं हो सकता red color कर देंगे अगर वो है तो वो हो जाएगा तो input का जो color है जो उसका border है two pixel आ रहे है न red अब यह जो red है इसको हमें क्या करना है condition चेक करनी है यहां पर तो हम क्या करेंगे simply इसको वो बना लेते हैं और इसको हम बोल देते हैं कि अगर यूजर नेम अगर नहीं है अगर यूजर नेम नहीं है तो क्या करो red कर दो otherwise white कर दो अब है तो white कर दी अगर नहीं है तो red हो जैसे enter होगा तो white हो जाएगा या black कर दी green कर देते हैं अब नहीं है तो जैसे enter करेंगे तो green हो जाएगा अच्छा लेकिन अब इसमें न ये बहुत ज़्यदा चीज़ें नहीं है like ये तो मैंने सिर्ज यूजर नेम पर चेक कर लिया है या नहीं अब हम ये चेहता कहते हैं या यूजर नेम ना आठ करेक्टर का हो पूरा तो फिर फिर green और वाइज ना हो तो फिर हम क्या करेंगे यूजर नेम डॉर्डर लैंथ अगर एड है तो फिर उससे पीछे पीछे वो रेड रहेगा इसी तरह एमेल की वैलिडेशन करनी है चीज़े करनी है तो हम कर सकते हैं अच्छा उसके बाद नार्मली अब यहां में यह कंडिशन्स जहता मैस हो रही है ना ऐसे ही है तो हम क्या कर सकते हैं कि एक लैदा से स्टेट बना सकते हैं एरर मैसिज की उसको हम प्रिंट करा सकते हैं यगर यह है या नहीं उस पर कंडिशन लगा सकते हैं मल्टी बादे वह सारा कुछ हम इधर डिस्पिले करा सकते हैं उस हिसाब से है तो आज हमने अब आपका टार्गर यह है कि हम इस वी के एक बनाएंगे असाइन्मेंट और उसको हम एक कॉंटेक्ट रस फार्म बनाएंगे यह एक फार्म आपने बनाना है मैं साइन्मेंट इसकी क्रेट कर देता हूं इसमें क्या है कि आपकी यूजर आइडी जो है वो जो जो कंडिशन यह बता रहे है वो वो कंडिशन लगा नहीं है लेकिन प्रापर यानि कि आप निसके कलर अगर यह सारी कंडिशन मैट कर रही है और जब फॉर्म सब्मिट हो तो कंसोल के अंदर एक अबजेक्ट बने और उस अबजेक्ट में ये सारा डैटा हो लाइक जिस तरह मैंने भी name और email करवाया ना console पे तो वो console में ये सारा data है उसमें एक की और user ID एक की और password एक की और name एक address हो एक country हो zip code email sex language about और सम मीडिया सारी information इसके अंदर available वो तुप database से करना कड़ेगा वो भी नहीं हो सकती ड्रापड़न लिस्ट एंटर की हुई है एक सब्सक्राइब कोई में देते हैं एक दो तीन देते हैं फैसलाबाद में यह भी स्टेट में स्टोर होगी हाँ दोनों करते हैं तो दोनों की वैलियू लखनी पड़े कि हमें एक करता है तो एक ही आजाएगी हो जाएगा तो यह आप लोगों ने करना है तो भी इसको हम फिगर आट करेंगे नेक्स्ट